हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर engineering mathematics बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, हमारा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं कि Integral Equation को Laplace Transform के हेल्प से हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इससे पहले मैंने आपके सामने differential equation and partial differential equation के अंदर हीट एंड Wave Equation को सॉल्व करना सिखाया था। सुनिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस पर काफी सारे कंसेप्ट है, वो सभी मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। इससे पहले अगर आपने मेरे पुराने वीडियो Laplace Transform के नहीं देखे हैं तो यार आई पे जाके आप देख सकते हैं। तो सुन देखिए, सुन बात करेंगे सबसे पहले Integral Equation के बारे में। आप बोलोगे सर आपने Integral Equation तो यूट्यूब पे डाला ही नहीं है। भैया अपलोड करने वाले हैं, इसके तुरंत बाद Integral Equation ही चलेगा। Integral Equation हमारे पास दो टाइप की होती है, एक होती है वॉल्टेरा Integral Equation, एक होती है फ्रेडहोल्म Integral Equation. वो कैसे पता पड़ेगा? तो यहां पे जब भी हमारे पास Integral Equation का जो टाइप होता है, ऑब्वियसली Integral Equation का मतलब ये होता है जहां पर इंटीग्रल साइन इन्वॉल्व होता है। जैसे डिफरेंशियल इक्वेशन होती है वहां पे डेरिवेटिव इन्वॉल्व होता है, dy by D x इस टाइप का आता है ना। Integral Equation मतलब इंटीग्रेशन का साइन, मतलब कहीं ना कहीं इंटीग्रेशन का फंक्शन आ रहा होगा, आपको उस इंटीग्रेशन को रिमूव करना होता है। तो इसको रिमूव करने के लिए हमारे पास दो तरीके होते हैं, एक तो लेबनीज होता है, है ना, दूसरे हमारे पास यहाँ पे Laplace Transform का टूल भी है जिससे हम सॉल्व कर सकते हैं, और, और भी बहुत सारे तरीके हैं जो कि मैं आपको बताऊंगा। पर मैं आज की जो क्लास है इसके अंदर बताऊंगा कि Laplace Transform से कैसे हम Integral Equation को सॉल्व करते हैं, राइट। पर इसके लिए मैं आपको बताना चाह रहा हूं पहले कि वोल्टेरा और फ्रेडहोल्म में क्या फर्क है। अगर हमारे पास कोई भी Integral Equation इस टाइप की दे रखी है और यहां पे जो अपर लिमिट है, लाइक ये जो अपर लिमिट भी है, अगर ये वेरिएबल है मतलब एक्स की फॉर्म में आ रही है, राइट, है ना, ठीक है, तो उस वाले केस में such type of integral equation is known as an Volterra integral equation, right. और अगर अपर अगर हमारे पास अपर लिमिट फिक्स्ड है, राइट, मतलब कांस्टेंट है, तो उस वाले केस में वो जो इक्वेशन होती है वो हमारे पास क्या कहलाती है, फ्रेडहोल्म कहलाती है, है ना। तो इसको याद करने का तरीका है कि अगर हमारे पास वेरिएबल है तो वोल्टेरा, और अगर फिक्स्ड है मतलब कांस्टेंट है तो फ्रेडहोल्म, राइट। यहां पे अगर हम Laplace Transform से Integral Equation को सॉल्व करना चाहते हैं तो उसमें सिर्फ हम वोल्टेरा Integral Equation को ही सॉल्व कर सकते हैं, फ्रेडहोल्म को नहीं कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात कि हर वोल्टेरा Integral Equation को हम सॉल्व कर सकते हैं, भैया नहीं, उसमें भी हमारे पास एक कंडीशन होती है कि उसका जो कर्नल है, that K X T is known as an kernel, इसमें ये कन्वोल्यूशन टाइप का होना चाहिए। आप बोलोगे सर कन्वोल्यूशन टाइप का कर्नल क्या होता है? वो कर्नल जहां पर उसकी जो टर्म है वो उसमें एक्स माइनस टी की टर्म्स आनी चाहिए, लाइक एक्स माइनस टी का फंक्शन होना चाहिए कर्नल, राइट, है ना। ये जो कर्नल है ये क्या होना चाहिए, एक्स माइनस टी का फंक्शन होना चाहिए। जैसे मैं आपके सामने बताना चाह रहा हूं, ऐसा आ जाए अगर के एक्स टी हमारे पास इस टाइप का आ रहा हो, है ना, एक्स माइनस टी आ रहा हो, या फिर साइन एक्स माइनस टी आ रहा हो, या कॉस एक्स माइनस टी आ रहा हो, या ऐसा आ रहा हो one plus x minus t plus x minus t का होल स्क्वायर, राइट, इस टाइप का आ रहा हो, राइट। अगर ऐसा आ रहा है तो ही हम यहाँ पे इसको Laplace Transform से सॉल्व कर सकते हैं। तो हमें दो बात समझ में आई, एक तो वोल्टेरा Integral Equation को सॉल्व कर सकते हैं और वोल्टेरा में भी अगर उसका कर्नल कन्वोल्यूशन टाइप का है तो हम कर सकते हैं। पर इसके लिए आपको ये समझने की जरूरत है, हमारे पास एक कन्वोल्यूशन थ्योरम हुआ करती थी जब मैंने आपको Laplace Transform पढ़ाया था, और कन्वोल्यूशन थ्योरम अगर आपने नहीं पढ़ी तो आप आई पे जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। सुन, कन्वोल्यूशन थ्योरम क्या बोलती है कि Laplace inverse of F S is equal to F T and Laplace inverse of G S is equal to G T. Then यहां पे हमारे पास होता है कि Laplace inverse of F S star G S की जो वैल्यू होती है वो हमारे पास होती है जीरो से टी। यहां पे हम यू रखते हैं और यहां पे हम क्या रखते हैं, टी माइनस यू रखते हैं इंटू डी यू, है ना, ठीक है, ये हमारे पास होती है, राइट। तो यहां पे आप देख रहे हो इसकी वैल्यू इसके बराबर होती है। अगर मैं ये एल इनवर्स को उधर लेके जाऊं तो भैया ये क्या आएगा, लाप्लास ऑफ जीरो से T F U and G T minus U into D U, तो भैया ये हमारे पास क्या आएगा, F S star G S आ जाएगा। बोलो समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है ना। तो इंटीग्रेशन पे अगर हम लाप्लास लगाते हैं, है ना, और वो भी इस टाइप का जहां पर ये जो के एक्स टी है ना, ये इसका जो टर्म है वो टी माइनस यू टाइप का आ रही है ना। वैसे हम यहाँ पे क्या बात करेंगे, एक्स माइनस टी की तरह लिखेंगे, बात बराबर है भैया। देखो यहाँ टी टी है तो टी टी है, यहाँ पे यू यू है और टी की जगह यहाँ पे एक्स आ गया, बात बराबर, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, वेरिएबल चेंज है, बाकी तो हमारे पास कहानी वो की वही है ना। तो जब भी हमारे पास इस टाइप का कोई भी आता है तो उसको हम F S star G S करके लिख सकते हैं एंड then फिर हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। अब कैसे करेंगे वो मैं आपके सामने क्वेश्चन के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा। इसमें जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है, क्या दे रखा है, y x is equal to, इस क्वेश्चन को समझाने की कोशिश करता हूं। इसमें हमारे पास क्या दे रखा है, y x is equal to x square zero to x, ये आएगा हमारे पास y t sine x minus t and d t, right. इसमें ये हमारे पास वोल्टेरा Integral Equation है क्योंकि अपर लिमिट हमारे पास क्या है, वेरिएबल है, राइट। एंड यहाँ पे इसका जो कर्नल है वो x माइनस टी टाइप का है। सबसे पहले जब भी ऐसा प्रश्न आता है तो इसको आपको ऐसे लिखना है। कैसे लिखना है भैया, एक्स स्क्वायर प्लस इसको आप लिखोगे वाई एक्स और यहां लिख दोगे आप साइन एक्स एंड स्टार लगा दो, है ना। एंड दोनों तरफ अब क्या ले लो भैया, लाप्लास ले लो, है ना। क्या ले लो यहाँ पे, लाप्लास ले लो, क्लियर। दोनों तरफ हम क्या ले लेंगे, इसका लाप्लास ले लेंगे। अब देखिए सुन, यहाँ पे इसका जो लाप्लास आएगा वो वाई बार एस आ जाएगा। बेटा इसका लाप्लास क्या होता है ना, लाप्लास ऑफ एक्स स्क्वायर का लाप्लास, वैसे आपको बताना चाहिए कि Laplace of x power n जो होता है वो होता है gamma n plus one upon s power n plus. आपके मन में सवाल उठेगा सर आप तो लाप्लास टी का बता दें, यहाँ तो एक्स पे ले रहे हो। अरे भैया जरूरी नहीं है, है ना, कि हमेशा टी आए, कुछ बुक में पी भी दे रखा है, कुछ बुक में एक्स भी दे रखा है, तो भैया अलग अलग है ना, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास जो वेरिएबल है वो तो एक्स ही है, तो हम एक्स पे लेंगे, राइट। बात करते हैं तो यार यहाँ पे टू है तो क्या आ जाएगा, ये gamma three upon s cube हो जाएगा। सुन इसका लाप्लास हमारे पास वाई बार है एंड इसका लाप्लास हमारे पास क्या आएगा, सुन एस स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, राइट। अब इस वाई बार को उठा इधर ले लो ना, y bar is function of s, right, इसको उधर ले लो बेटा, है ना। तो ये आएगा y bar s and minus y bar s one upon s square plus one. बेटा यहाँ पे गामा थ्री की वैल्यू हमारे पास टू हो जाती है एंड अपॉन एस क्यूब होगा। बेटा वाई बार को हम कॉमन निकाल लेते हैं, तो ये आएगा one minus s square plus one, है ना, वाई बार, मैं इसको वाई बार ही लिख रहा हूँ ना, बार बार हम इसको नहीं लिखेंगे, राइट। ठीक है भैया, इसका एलसीएम ले लीजिए, तो एस स्क्वायर प्लस वन आएगा, वन से वन कैंसिल होगा, तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू ये आ जाएगी, right, y bar is equal to two upon s cube. अरे भैया s square plus one, one से वन कैंसिल हो जाएगा, है ना। तो y bar is equal to ये ऊपर चला जाएगा तो ये आएगा two s square plus one और नीचे हो जाएगा एस पावर फाइव, राइट। अब थोड़ा सा और कोड सिंप्लीफाई कर लेते हैं ना। सुन, जब यहाँ पर इसकी वैल्यू रखेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास y bar is equal to, बेटा ये आएगा टू, इसको अलग अलग डिवाइड करेंगे तो ये आएगा वन अपॉन एस क्यूब हो जाएगा, है ना, plus one upon s power five हो जाएगा। और सुन, वाई बार का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है, अगर हम वाई बार की बात करें तो वाई बार का जो एग्जैक्ट मतलब होता है वो हमारे पास क्या होता है, अगर हम वाई बार को लिखना चाहें तो बेटा हम इसको क्या लिखते हैं, लाप्लास ऑफ वाई, है ना। भैया लाप्लास ऑफ वाई जो होता है वही तो वाई बार होता है ना, वाई एक्स का लाप्लास वाई बार, राइट। तो बेटा इसको मैं ऐसा लिख सकते हैं। अब हमारे पास क्या आएगा, y is equal to two, Laplace उधर ले जाके इसका क्या ले लेते हैं भैया, इनवर्स ले लेते हैं, तो वन अपॉन एस क्यूब हो जाएगा, प्लस टू अंदर ले लो, Laplace inverse of one upon s power five हो जाएगा। बेटा अगर मैं एल लूँ यहाँ पे तो Laplace inverse of one upon s power n plus one की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है बेटा, x power n gamma n plus one. बेटा इस गामा एन प्लस वन को इधर ले लेंगे, है ना। तो बेटा यहाँ पे तीन है, तीन है तो ये गामा तीन आ जाएगा और ऊपर एक पावर कम हो जाएगी, है ना, एन प्लस वन ऊपर एन हो रहा है, राइट। तो बेटा यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, टू, तो यार ये आएगा हमारे पास x square upon gamma three, right, and S one plus यहाँ पे क्या आएगा ये टू, बेटा यहाँ पाँच है तो ये आएगा हमारे पास x power four gamma five, right, है ना। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी, क्लियर है। तो सुन टू यहाँ पे आएगा y is equal to two x square, और बेटा गामा थ्री की वैल्यू हमारे पास टू फैक्टर होते टू हो जाएगा, है ना, plus two x power four, बेटा इस गामा फाइव की वैल्यू होती है four factor, that is equal to twenty four, right. इसको सॉल्व करेंगे तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी x square upon x power four upon twelve, ये इसका क्या आ जाएगा भैया, आंसर आ जाएगा, राइट। तो इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को आप बहुत इजीली कर सकते हैं बाय यूजिंग Laplace Transform. आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन देखिए, solve the integral equation by the Laplace transform. हम क्या करेंगे भैया, ये आएगा zero to x y t, बेटा ये जो एक्स माइनस टी है उसको ऊपर लिख के यहाँ पे क्या लिख देंगे, पावर माइनस का one by two is equal into d t is equal to ये आएगा one plus x plus x square होगा। अब हम क्या करते हैं बेटा, दोनों तरफ लाप्लास लेते हैं, तो यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाता है, वाई एक्स हो जाता है, स्टार इसमें ये जो हो जाएगा ये आएगा x power minus one by, भाई एक्स माइनस टू की जगह हम एक्स रख देंगे ना, एक्स माइनस टी की जगह हम एक्स रख देंगे, क्लियर है। इज इक्वल टू ये क्या आएगा, Laplace of one plus x plus x square हो जाएगा। इसमें लाप्लास ऑफ वाई एक्स को हम वाई बार लिखेंगे एंड इसमें यहाँ पे आएगा लाप्लास ऑफ एक्स पावर माइनस का one by two is equal to यहाँ पे आएगा Laplace of one, Laplace of x and Laplace of x square. इसमें यहाँ पे लाप्लास ऑफ एक्स का फार्मूला आपको पता होना चाहिए, एक्स पावर एन का फार्मूला आपको पता होना चाहिए। तो इसमें Laplace of n x power n का जो फार्मूला होता है वो हमारा क्या होता है, इसमें gamma n plus one upon s power n plus one आएगा।
तो भैया यहाँ पे देखो एन की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन बाई टू, तो बेटा यहाँ पे बढ़ के एक बढ़ के गामा आ जाता है, तो यार ये आएगा वाई बार और ये आएगा गामा वन बाई टू, बेटा minus one by two plus one करेंगे तो गामा वन बाई टू है ना, upon s power one by two is equal to बेटा यहाँ पे वन अपॉन एस होगा, ये वन अपॉन एस स्क्वायर हो जाएगा और ये गामा थ्री अपॉन तो ये आएगा टू अपॉन एस क्यूब है ना, gamma three upon s cube तो गामा थ्री की वैल्यू टू हो जाती है, राइट। अब इसमें यहाँ पे गामा वन बाई टू तुम्हारे पास क्या जाएगा, रूट पाई हो जाएगा और एस पावर वन बाई टू को उधर ले लो, है ना। तो y bar is equal to यहाँ पे इसको उल्टा कर लेते हैं ना, तो ये आएगा हमारे पास रूट एस अपॉन ये आएगा हमारे पास root pi, because gamma one by two की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, रूट पाई। अगर आपको नहीं आता तो आई पे जाके गामा बीटा का फंक्शन का वीडियो आप देख सकते हैं, है ना। सुनिए आएगा one upon s plus one upon s square plus two upon s cube हो जाएगा, है ना। तो बेटा यहाँ पे वाई बार का मतलब क्या होता है, लाप्लास ऑफ वाई, क्लियर है। तो यार ये हमारे पास रूट एस को अंदर ले लेते हैं, बेटा ये तो वन अपॉन रूट पाई हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा one upon s power one by two plus ये आएगा बेटा ये रूट है और ये एस स्क्वायर, तो यहाँ पे हो जाएगा s power three by two. So सुन यहाँ पे जब रूट एस अंदर जाएगा तो यार ये आएगा हमारे पास two s power five by two हो जाएगा, राइट। अब इसको लाप्लास इनवर्स ले लो, तो बेटा y is equal to one upon root pi, ये आएगा हमारे पास Laplace inverse of one upon s power one by two plus Laplace inverse of one upon s power three by two plus two Laplace inverse of one upon s power five by two हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी, राइट। एंड ये हमारे पास बारह। अब इसमें देखें यहाँ पे Laplace inverse of one upon s power n by two is equal to क्या आता है बेटा, x power n upon gamma n plus one, right. तो बेटा यहाँ पे वन बाई टू है, तो जहां पर भी एन प्लस वन है वहां पे वन बाई टू, तो बेटा क्या होता है ये वन बाई टू तो यहाँ पे आ जाता है और ऊपर एक पावर कम हो जाती है, राइट, है ना। तो यार ध्यान देने की जरूरत है, ये हमारे पास आएगा y is equal to one upon root pi, बेटा ये तो वन बाई टू तो गामा में आ जाएगा, है ना, और एक पावर कम हो जाएगी तो यार ये माइनस वन बाई टू हो जाएगी, राइट। प्लस इसी टाइप से ये जो थ्री बाई टू है गामा में आ जाएगा और ऊपर एक कम हो जाएगा, थ्री बाई टू में से एक कम गया तो वन बाई टू, राइट। इसी टाइप से सुन ये आएगा हमारे पास टू, यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी गामा फाइव बाई टू और इसमें से एक कम हुआ तो यार x power three by two हो जाएगा, क्लियर। ये हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी, है ना। So y is equal to सुनिए आएगा वन अपॉन रूट पाई, सुनिए यहाँ पे x पावर माइनस का वन बाई टू तो ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। सुन गामा वन बाई टू की वैल्यू हमारे पास रूट पाई होती है ना, ये आएगा x power one by two, soon gamma three by two तो बेटा इसकी वैल्यू होती है one by two, gamma one by two, gamma one by two की रूट पाई वैल्यू हो जाती है ना, प्लस टू सुनिए आएगा हमारे पास x की पावर थ्री बाई टू, सुन फाइव बाई टू को हम क्या लिखते हैं यहाँ पे थ्री बाई टू, एक एक कम कर दे जाओ, one by two and gamma one by two तो बेटा रूट पाई हो जाएगा। इस रूट पाई को बाहर निकाल दीजिए तो बेटा ये तो वन बाई पाई हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा one upon root x plus सुनिए टू ऊपर चला जाएगा तो टू रूट एक्स एंड सुनिए यहाँ पे हमारे पास ये टू फोर एट, सुनिए आएगा eight x root x upon three आ जाएगा। अब चाहो तो रूट एक्स का आप एलसीएम ले लो एंड देन इसको सिंप्लीफाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस इक्वेशन को बहुत इजीली हम सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, सो इन क्वेश्चन हमारे पास बोला जा रहा है कि y x is equal to e की power minus x minus two zero to x y t cos x minus t d t. भैया क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसको ऐसा लिखेंगे y x is equal to e की power minus x minus two, सुनिए y तो एज इट इज आ जाएगा और यहाँ पे x माइनस टी को हम लिख देंगे कॉस एक्स और यहाँ पे बीच में स्टार लगा दो एंड अब दोनों तरफ भैया क्या ले लो आप, लाप्लास ले लो, राइट। मैं दोनों तरफ क्या कर लेता हूँ, इसका लाप्लास ले लेता हूँ। नाउ अब हमारे पास यहाँ पे इसकी जो वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, y बार एंड सुन यहाँ पे e की पावर माइनस एक्स का लाप्लास है ना, चलो मैं इसको अलग अलग कर देता हूँ फिर बाद में ले लेते हैं ना, minus two Laplace of y x star cos x आ जाएगा, राइट। बेटा यहाँ पे ये आ जाएगा y बार और ये आ जाएगा one upon s plus one minus two, बेटा इसका लाप्लास y बार हो जाएगा और यहाँ पे इसका जो लाप्लास होगा होगा s into s square plus one हो जाएगा। नाउ ये टर्म को इधर ले लीजिए आप, तो सुनिए आएगा y bar plus two y bar s into s square plus one is equal to one upon s plus one. बेटा यहाँ पे y बार कॉमन ले लीजिए आप, जब y बार कॉमन लेंगे तो ये आएगा हमारे पास एस स्क्वायर प्लस वन है ना, और यहाँ पे वन ये एलसीएम आ जाएगा तो s square plus one plus two s हो जाएगा is equal to one upon s plus one. Soon y बार यहाँ पे हमारे पास ये आ जाएगा एस प्लस वन का whole square upon s square plus one is equal to one upon s plus one. भैया एस प्लस वन का होल स्क्वायर होगा। नाउ इसको अलग अलग कर दीजिए तो भैया हमारे पास क्या आएगा, y bar is equal to, इसको अलग अलग करेंगे तो यहाँ पे ये जो एस स्क्वायर प्लस वन है ये तो ऊपर चला जाएगा, नीचे हो जाएगा एस प्लस वन का क्यूब हो जाएगा, क्लियर। सुनिए हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी, राइट। अगर हम चाहें यहाँ पे तो plus two s minus two s कर दीजिए, है ना, plus two s minus two s करेंगे तो बेटा मैं क्या करता हूँ यहाँ पे प्लस का टू एस और माइनस का टू एस कर लेता हूँ। ऐसा करने से हमारे पास क्या, इसको हम लिख सकते हैं लाप्लास ऑफ वाई, राइट। तो बेटा ये आ जाएगा हमारे पास एस प्लस वन का whole square upon s plus one का cube minus two s upon s plus one का क्यूब आ जाएगा। भैया ये हमारे पास वैल्यू हो जाएगी, राइट। सो यार यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, लाप्लास ऑफ वाई, बेटा इसकी वैल्यू हो जाएगी one upon s plus one हो जाएगा माइनस, इस यहाँ पे क्या करो टू तो एज इट इज रहने दो, मैं क्या करता हूँ plus one and minus one कर देता हूँ, divided by s plus one का क्यूब हो जाएगा भैया, ठीक है। नाउ यहाँ पे आएगा बेटा Laplace of y is equal to one upon s plus one minus, बेटा इस एस प्लस वन को इससे डिवाइड करेंगे तो ये आएगा two upon s plus one का whole square minus minus plus two, बेटा यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी two upon s plus one का क्यूब हो जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं भैया इसका इनवर्स ले लेते हैं, तो ये आएगा Laplace inverse of one upon s plus one है ना, minus two Laplace inverse of one upon s plus one का होल स्क्वायर आएगा एंड प्लस का two Laplace inverse of one upon s plus one का क्यूब हो जाएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी भैया, इसकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ सो सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका लाप्लास इनवर्स लेंगे तो ये आएगा हमारे पास e की पावर माइनस एक्स। अब दोनों की समस्या है, इसका लाप्लास इनवर्स निकालना सबसे बड़ी समस्या। तो सुन यहाँ पे क्या करेंगे, जब भी आपको ऐसा बोला जाए तो यार लाप्लास इनवर्स ऑफ, चलो कर लेते हैं, यही कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। सुनिए आएगा माइनस का टू, ये प्लस हटाएंगे तो ये आएगा ई की पावर माइनस एक्स, सुन Laplace inverse of one upon s square आ जाएगा, प्लस टू, सुन यहाँ पे हटाएंगे तो ई की power minus x Laplace inverse of s cube आ जाएगा, right. So y is equal to e की पावर माइनस एक्स टू ई की पावर माइनस एक्स, बेटा ये एक्स हो जाएगा, प्लस टू ई की पावर माइनस एक्स, सुन ये आ जाएगा हमारे पास x square upon gamma three, मतलब टू हो जाएगा यहाँ पे, है ना। सुन टू से टू कैंसिल, व ई की पावर माइनस एक्स कॉमन निकाल दीजिए, one minus two x plus x square, भैया इसका आंसर ये हो जाएगा। तो इस तरह से इसका टाइप की इक्वेशंस को बहुत इजीली आप सॉल्व कर सकते हैं। सो नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारे पास बोला जा रहा है कि y x plus two zero to x y t d t cos hyperbolic two x. तो बेटा इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हम इज्जत से लिखते हैं, तो वाई एक्स प्लस टू यहाँ लिखता हूँ मैं zero to x y t, बेटा यहाँ पे लिखता हूँ मैं x minus t power zero d t is equal to cos hyperbolic two x. तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्योंकि एक्स माइनस टी की पावर जीरो की वैल्यू क्या होती है भैया, वन ही होती है, है ना। अब हम क्या करते हैं, सुन यहाँ पे, यहाँ पे लिखते थे हम वाई एक्स, है ना, प्लस टू, सुन यहाँ पे लिख लेते हैं हम वाई एक्स, और ये आ जाएगा हमारे पास स्टार एक्स की पावर जीरो, है ना, एंड इज इक्वल टू यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं कॉस हाइपरबोलिक टू एक्स। अब मैं क्या करता हूँ भैया, दोनों तरफ क्या ले लेता हूँ, लाप्लास ले लेता हूँ। तो यार ये हमारे पास लाप्लास आ जाएगा, ये हमारे पास लाप्लास आ जाएगा, और ये हमारे पास क्या आएगा भैया, लाप्लास आ जाएगा, राइट। सो सुन यहाँ पे इसका लाप्लास लेंगे तो वाई बार आ जाएगा, प्लस यहाँ पे सुन वाई एक्स का लाप्लास लेंगे तो भैया ये हमारे पास वाई बार आ जाएगा, और एक्स जीरो मतलब वन है, और वन का लाप्लास हमारे पास क्या आएगा, वन अपॉन एक्स। आपको ये ध्यान देने की जरूरत है, इनका लाप्लास दोनों का अलग अलग निकालना है आपको, क्लियर है, ये गड़बड़ मत कर देना। सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू होगी होगी s upon s square minus four. इस सुन ये हाइपरबोलिक है तो नीचे माइनस आ जाएगा, अगर हाइपरबोलिक नहीं होता तो यहाँ पे प्लस होता नीचे, है ना, बाकी कोई फर्क नहीं होता। सुन वाई बार कॉमन निकाल लेते तो ये आएगा one plus two by s is equal to, सुनिए आएगा एस अपॉन, यहाँ पे हम लिख सकते हैं एस स्क्वायर माइनस फोर, चलो ऐसे ले लो, है ना। तो सुन यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, वाई बार, ये आएगा हमारे पास s plus two upon s, है ना, and is equal to s upon s square minus four. Now इसको क्या कर लो आप, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, चलो यहीं कर लेते हैं। So y bar is equal to ये आएगा s square upon s plus two into s square minus का फोर हो जाएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी भैया, इसकी वैल्यू हो जाएगी। अब हम क्या करें, या तो हम यहाँ पे इसका पार्शियल फ्रैक्शन कर दें, उससे हम इसको बहुत इजीली निकाल सकते हैं, या फिर इसको s minus two s plus two करके यहाँ पे एस प्लस टू का होल स्क्वायर कर दें, ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो मैं थोड़ा सा इसको इज्जत से लिख लेता हूँ। तो सुनिए आएगा एस स्क्वायर, यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं एस प्लस टू का whole square into s minus two कर देता हूँ, क्लियर है। अब सुनिए यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसका पार्शियल फ्रैक्शन कर लेते हैं, फिर बाद में निपटते हैं, है ना। सुन वाई बार को हम क्या लिख सकते हैं, लाप्लास ऑफ, यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं y is equal to, अब इसका पार्शियल फ्रैक्शन कर लेता हूँ, है ना, एस स्क्वायर अपॉन ए। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, है ना, यहाँ लिख लेता हूँ, तो ये आएगा s square upon s plus two का whole square into s minus two, तो बेटा ये आएगा a upon S plus two plus B upon S plus two का whole square plus C upon S minus two. इसमें पार्शियल फ्रैक्शन का शॉर्ट ट्रिक मैंने बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप आई पे जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। इसमें यहाँ पे जब भी हम पार्शियल फ्रैक्शन लगाते हैं तो यहाँ पे कुछ की हम शॉर्ट ट्रिक से वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे ए की वैल्यू, बी की वैल्यू आप शॉर्ट ट्रिक से निकाल सकते हैं ना। इस एस की जगह क्या रखोगे, बी जीरो जाए माइनस टू, इसको छुपा के रखिए तो ये आएगा माइनस टू यहाँ रखेंगे तो बेटा यहाँ पे हमारे पास जो बी की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी फोर अपॉन नीचे हो जाएगा माइनस का four, that is equal to minus का वन, है ना। ये हमारे पास बी की वैल्यू आएगी। अब इस सी की वैल्यू कैसे निकालते हैं, सुन एस की जगह हम टू रखें तो सी जीरो हो जाए, इसको छुपाइए और यहाँ टू रख दीजिए, है ना। तो यहाँ से हमारे पास सी की वैल्यू हो जाएगी, तो बेटा टू रखेंगे तो ये आएगा फोर और यहाँ टू रखेंगे तो यार ये आ जाएगा हमारे पास सिक्सटीन, तो I think one by four इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो सी की वैल्यू हमारे पास वन बाय फोर हो जाएगी। अब हमें निकालनी है यहाँ पे ए की वैल्यू। तो जब भी ए की वैल्यू निकालनी तो हम क्या करेंगे, इस डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दो सबसे, या फिर इसका एलसीएम लेके कैंसिल कर दो, बात बराबर है ना। तो जब ऐसा करेंगे तो बेटा ये आएगा हमारे पास एस स्क्वायर, यहाँ आएगा हमारे पास A S plus two into S minus two, है ना, ये आएगा प्लस बी, ये आएगा हमारे पास S minus two plus C, ये आएगा एस प्लस टू का होल स्क्वायर। अब हम क्या करते हैं, एस की जो हाईएस्ट पावर है एस स्क्वायर है, इसके कोफिशिएंट को इक्वेट कर लेते हैं। तो बेटा एस स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे कितना आ रहा है वन, और यहाँ पे आ रहा है ये, इसमें this is not part of the Laplace transform, ये पार्शियल फ्रैक्शन सिखा रहा हूँ मैं आपको, है ना। इसमें यहाँ पे ये सी आ जाएगा, हमारे पास सी की वैल्यू यहाँ मिल गई। तो सुन ए की जो वैल्यू होगी वो वन माइनस सी हो जाएगी, सी की वैल्यू वन बाय फोर है तो one minus one by four, तो सुन ये हमारे पास क्या आएगा थ्री बाय फोर हो जाएगा। तो सुन ये सब वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए। तो जब मैं इन सब की वैल्यू उठा के रखूंगा भैया तो मेरे पास क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा। सुन यहाँ पर हम इसकी वैल्यू रखेंगे तो ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है, ए की वैल्यू हमारे पास आ रही है थ्री बाय फोर, तो बेटा ये आ जाएगा हमारे पास थ्री बाय फोर, है ना, एंड वन अपॉन यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू जो आ रही है वो आ रही है एस प्लस टू, एंड उसके बाद हमारे पास बी की जो वैल्यू आ रही है वो माइनस आ रही है, तो सुन माइनस ये आ जाएगा हमारे पास one upon S plus two का होल स्क्वायर, एंड सी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ रही है वन बाय फोर, एंड सुन यहाँ पे क्या आएगा one upon S minus two हो जाएगा। भैया क्या करो, लाप्लास इनवर्स ले लो, तो ये आ रहेगा three by four Laplace inverse of one upon S plus two minus Laplace inverse of one upon S plus two का whole square plus one by four Laplace inverse of one upon S minus two हो जाएगा। Now y is equal to ये आएगा थ्री बाय फोर, सुन ये आएगा हमारे पास e की power minus two x minus, यहाँ पे सबसे पहले इसको हटाएंगे तो e की power minus two x Laplace inverse of one upon S square plus one by four, बेटा ये माइनस है तो प्लस आ जाएगा तो e की पावर टू एक्स हो जाएगा। नाउ इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा थ्री बाय फोर ई की पावर माइनस टू एक्स और वन अपॉन एस स्क्वायर का हो जाएगा एक्स ई की power minus two x plus one by four e की पावर टू एक्स हो जाएगा। तो यार भैया ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका आंसर आएगा। तो इस प्रकार से बहुत इजीली आप कर सकते हैं। इस नेक्स्ट क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए और उसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लग रहे हैं प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपने मेरे Laplace Transform के पुराने वीडियोस नहीं देखे तो यार यहाँ जाके पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। अगर आप IIT JAM या GATE या CSIR NET exam की तैयारी कर रहे हो, अपने क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना चाहते हैं एमसीक्यू, एमएसक्यू और एनईटी, इसमें पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। इस यहाँ जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वाली बुक है, इसमें काफी सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए। अगर आप JAM, CSIR, GATE exam की तैयारी कर रहे हैं तो उसको आप अमेजोन से बाय कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.